नमस्कार दोस्तों कैसे हूँ आप सभी उमीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मेरा नाम है कुबर चौहान और स्वागत है आपके अपने चैनल पर पैट केर होम पर दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने थमनेल पर देखा कि डॉप के आंग से कीचड क्यूं आता ह है उसी पर ये वीडियो है वीडियो को लाज तक देखीएगा तभी आपके सारी बते समझ में आईगी दोस्तों कीचड इसलिए आता है को काफी दिनों से और काफी महनों से और काफी सालों से जब से पाले हैं जब से ही हमने आजुस तक डेवार्मिंग काथी लोगों को पता रहता है तो वो कर लेते हैं जिनको नहीं पता होता है वो नहीं करते हैं जैसे कि जब पेट उसका सपा रहता है तो कभी आँच से कीचर नहीं आएगा, मूँसे स्मेल नहीं आएगी इसलिए आप लोगो को डिवार्मिंग करना बहुत ज़रूरी है और मूँसे स्मेल के लिए आपको बगल गंभी मिलते हैं डॉक के पैट शॉप पे मिल जाते हैं डॉक करने के लिए आप लोगो कैसे करने है दोस्तों जब भॉली लेने जाएंगे आप तो एक चाट ले लीजी गोली का आप दुकान वाले से बूल दीजिए, जो पैट शॉप बाले हैं, उस हिसाब से हम देख लेंगे, अपने डॉप का पहले विर्ट लेना है आपको, उस हिसाब से आपको गोली देना है, गोली देने के पहले आप लोगों करना क्या है दूस्तो लिवर टॉनिक चलाना है, जैस दवाइब अच्छे से खा लेगा, जो हम दिवर्मेंट की उसे देंगे, तो इससे क्या होगा, डॉप के हाँ से कीचड़नी आएगा, लिवर टॉनिक मिलेगी, तो लिवर भी अच्छा रहेगा, सपर रहेगा, तो आप लोगों क्या करना है, सबसे पहले दो हपते तक देना है, उस हिसाब से आप लोगों को उसमें कॉंटिटी मिल जाएगी, लिवर टॉनिक कैसे देना है, 2 ml की 3 ml, उसका भी टॉनिक में ही लिखा रहता है, वो आप लोगों को टॉनिक पर मिल जाएगा, आप लोगों कौन से टॉनिक देना है, कौन से डिवर्मिंग देना है जो best है वो मैं description में डाल दूँगा आप लोग online purchase कर सकते हैं या फिर pet shop अगर आपके आज पास कहीं दिया है तो उधर से purchase कर सकते हैं और जो आखों के लिए drop आता है डॉप की वो जरूम लीजेगा और cotton से साफर लीजेगा क्योंकि डाल आप डिवर में या लीवर टवर निक करेंगे तो उससे थोड़ी टीचर उतर जाएगा पूरा इसलिए आप लोग को ड्रॉप लेना पड़ेगा वो आपको पैट शॉप में मिल जाएगा आइड्रॉप बोलते हैं जिसे आपको का ड्रॉप तो आई होप ये वीडियो आप लोगो के समझ में आ गई होगी और इस चैनल पर अगर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को शेर करो और लाइक करो मिलता हूं की तरह की वीडियोस में जब तक खिड़े जय हैं बंदे मात रहों